नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आलोक। स्वागत है आप सभी का आप सभी के अपने ही YouTube channel Alok's vlog पर। दोस्तों, अभी आपके सामने ये जो पौधा है ये kalanchoe का है। मेरे पास kalanchoe का बहुत ही बढ़िया कलेक्शन था, लेकिन मेरी छोटी सी गलती ने जो है उन सभी को मुसीबत में डाल दिया है। हालांकि ये जो मैंने कटिंग से तैयार कर लिया, ये मेरा पौधा बहुत हेल्दी है और हाल ही में मैंने आप लोगों से इसकी रिपोर्टिंग शेयर करी थी। थोड़ी सी उसमें गलती हो गई थी, जिसे आज आज की इस वीडियो के अंदर सुधार भी देंगे। गलती जल्दी जल्दी में गलती से मेरे मुंह से निकल गया कि जो है मैंने सैंड की जगह पे सॉयल बोल दिया था। तो 60% सॉयल, 20% कंपोस्ट, 20% जो है गार्डन सॉयल मिलाकर आपको इसके लिए सॉइल मिक्सचर को प्रिपेयर करना है। मैंने अपने एक उस पौधे को रिपोर्ट किया, उसके बाद रेड कलर का जिसमें फ्लावर आता है इसको रिपोर्ट करा है, उसके बाद ऑरेंज वाले को इसको रिपोर्ट कर लिया है। तो हालांकि ये सब जो है वो बहुत ही ख़राब कंडीशन में जा रहे थे, इस वजह से मैंने इनको रिपोर्ट कर लिया। पिछले साल मुझसे गलती जो हुई है, जिसकी वजह से मेरे ये सारे पौधे जो है वो मुसीबत में आए, जिसकी वजह से ये अब धीरे-धीरे करके ख़राब हो रहे थे, वो सभी आज की इस वीडियो के अंदर आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। सबसे पहला तो सॉइल मिक्सचर बनाते समय आपको इस बात का ध्यान रखना है कि सॉइल मिक्सचर जो हो वो सैंडी होना चाहिए। अगर आप थोड़ा सा भी मॉइस्चर होल्ड करने वाली मिट्टी आपने बना दी तो तुरंत ये पौधा रूट रॉट होकर मरने लगेगा, क्योंकि ये सकुलेंट वैरायटी का पौधा है जिसे कम पानी की ज़रूरत होती है। अगर इसकी जड़ों में जो है वो एक्स्ट्रा वाटर रुकता है तो आपके इस पौधे को जो है मार देगा। सबसे पहली चीज़ आपको सॉइल मिक्स पर ही ध्यान देना है। दूसरी गलती जो मैंने की, मैंने इनको उठाकर बिल्कुल इग्नोरेंस वाले स्टेज पे डाल दिया। पिछले साल जब इनके अंदर बारिश के कारण ये ख़राब हुए, छत पर मैंने रख दिया था, तो बारिश के कारण ये पूरा बारिश में भीगे और उसके बाद इन्होंने सारी पत्तियां गिरा दी। वहीं से गलती मेरी जो है वो शुरू हुई थी। मतलब बारिश में ये भीगना नहीं चाहिए। दूसरी चीज़ जो है, कभी भी अगर आपका ये पौधा चाहे बरसात का समय है या ठंडी के अंदर जो बारिश आती है उसी में अगर ये भीगता है तो भी आपका ये पौधा मरने लगता है। तो फिर अगर ये चाहे कटिंग से लगा हो या फिर जो है पुराना पौधा हो, ये इतनी बुरी कष्ट स्टेज में जाता है कि शायद इसको रिकवर होने में एक दो सीजन लग जाते हैं। तो आपको अपने पौधे को भीगने से बचाना है, ये आपको जो है दूसरी चीज़ का ध्यान रखना है। बरसात का समय हो या फिर जो है आपका प्रॉपर विंटर का टाइम हो जब ये फ्लावरिंग पर आते हैं, दोनों ही कंडीशन में आपको अपने इस पौधे को जो है बारिश से बचा कर रखना है। अगर ये बारिश में भीगा तो फिर इसको मरने से बचाया नहीं जा सकता, ये धीरे धीरे करके अपनी सारी पत्तियां गिरा देगा। मैंने तो किसी तरीके से इनको रिकवर करा था, लेकिन फिर से ये दिक्कत में आ गए हैं।
अगली जिस चीज़ का हमको ध्यान देना है वो है इनकी सनलाइट रिक्वायरमेंट और इनकी लोकेशन का। अगर हम इसको बहुत सीडी प्लेस में रख देते हैं, ऐसी जगह पर जहाँ पर छाँव ज़्यादा हो और धूप जो है वो मतलब इनडायरेक्ट जो सनलाइट आती है वो भी कम हो, या फिर जो है जो मॉर्निंग की सनलाइट मिलती है वो बिल्कुल ही ना आती हो। इसके लिए सबसे बढ़िया लोकेशन है कि सीडी एरिया में ऐसी जगह पर रखे जाएँ जहाँ पर पूरे दिन की इसको इनडायरेक्ट धूप मिले और मॉर्निंग की सनलाइट मिल जाए, या फिर ऐसी जगह पर रखे जाएँ जहाँ पर इनडायरेक्ट सनलाइट इनको मिलती रहे। हालाँकि विंटर में इनकी जो आइडियल लोकेशन है वो यही है कि इनको एक दो घंटे की सनलाइट मिले और उसके बाद ये शेड में ऐसी जगह पर रहें जहाँ पर इनको ब्राइट लाइट अच्छे से मिलती रहे। शेड में इस वजह से रखने को बोल रहा हूँ, एक तो जो है फॉग से बचे रहेंगे तो फिर इनके पत्ते कम गिरेंगे, और दूसरा फॉग से बचे रहेंगे तो जो फूल आएँगे वो लंबे समय तक टिकेंगे। जैसा कि ये एक winter flower succulent winter flowering plant है, तो इसे आपको फॉग से भी बचाना है और प्लस जो है इसके फूलों को भी फॉग से बचाना है। या फिर जो है अगर बहुत ज़्यादा शेडी एरिया में रहेंगे तो फिर वहाँ पर ये लैगी हो जाएँगे और इनके अंदर अगर आप वाटरिंग करेंगे तो मॉइस्चर भी बहुत लंबे लंबे समय तक होल्ड रहेगा। ज़्यादा शेडी एरिया में रखने पर तो वहाँ भी ये रूट रॉट होकर ख़राब हो जाएँगे। तो मतलब दो चीज़ों का आपको ध्यान देना है। पहला तो जो है फॉग से बचाकर शेड में रखना है, दूसरा जो है शेड में ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर मॉर्निंग की अच्छे से सनलाइट मिले और पूरे दिन इनडायरेक्ट सनलाइट मिलती रहे। या फिर जो है बहुत शेडी एरिया में मत रखिएगा जहाँ पर जो है मतलब शेड वाला जो ये काम है इसमें इन तीन चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगली जो चीज़ है इसमें पानी देने को लेकर हमको बहुत ज़्यादा सतर्क रहना है। पानी अगर आप, आप ज़्यादा दे देते हैं तो इस तरीके से मिट्टी आपकी मॉइस्ट हो जाएगी और ये चूँकि एक सकुलेंट वैरायटी का पौधा है, इसको इस तरीके से जो है बेल ड्रेन और बिल्कुल सॉफ्ट सॉइल जो है सैंडी सॉइल पसंद होती है। तो पानी अगर आप जो है ज़्यादा दे देंगे तो फिर इनकी ग्रोथ भी प्रभावित होगी, आपका ये पौधा रूट रॉट होकर धीरे धीरे करके पूरी तरीके से ख़राब हो जाएगा। मिट्टी में अगर आप पानी देने से थोड़ा बहुत चूक भी जाते हैं तो ठीक है, लेकिन अगर ओवर मॉइस्चर हुआ पौधा तो फिर इसे मरने से बचाया नहीं जा सकता है। अगली जिस चीज़ का हमको ध्यान देना है वो है फंजीसाइड का छिड़काव। हर हफ्ते हमें अपने पौधे के ऊपर जो है जैसे जैसे बरसात का समय आने लगे, गर्मियों में तो नहीं, गर्मियों में आप अगर फंजीसाइड कम डालेंगे तो भी ठीक है, एक जगह अच्छी जगह पर जहाँ पर तेज़ धूप से ये बचे रहें वहाँ पर इनको रखना है और इनके ऊपर जैसे ही बरसात शुरू हो फंजीसाइड आप डालते रहिए। और बरसात में ही आपको जो है इनकी मतलब पानी से चूँकि बचाना ही है तो ऐसी जगह पर इनको रखना है जहाँ पर इनडायरेक्ट धूप इसके ऊपर पड़े और फंजीसाइड आप जो है अच्छे से देते रहिए। यही इनकी ग्रोथ का समय होता है। अगर बारिश के अंदर आप सितंबर तक पौधा अच्छा ग्रोथ कर लेता है तो नवंबर तक आपका ये पौधा फ्लावरिंग पर आ जाता है।
अभी आपके सामने मेरे इतने सारे पॉट जो हैं वो रखे हुए हैं और देखिए इनमें मैक्सिमम जो है ये तो लैगी होकर लटक गए हैं इस वजह से, क्योंकि इनको मैंने लोकेशन अच्छी नहीं दी। मेरा इंडोर गार्डन पूरी तरीके से भर चुका है, जगह बिल्कुल नहीं थी मेरे पास, मजबूरी ये थी। आ, तो ये मैंने इनको थोड़ा शेडी एरिया में रख दिया और इग्नोरेंस पे रख दिया। मतलब इग्नोर भी आपको अपने इस पौधे को नहीं करना है। अगर आप अपने इस पौधे से प्यार करते हैं और इसकी फ्लावरिंग से प्यार करते हैं और एक नेक्स्ट सीज़न इससे अच्छी फ्लावरिंग पाना चाहते हैं तो आप इसको ऐसी जगह पर रखिए जहाँ पर समय समय पर आप इसकी देखभाल कर सकें। वरना जैसे ही आपका ये पौधा थोड़ा इग्नोरेंस कंडीशन पे जाएगा तुरंत आपके इस पौधे के अंदर यही समस्या दिखाई देगी। हालांकि मेरी देसी जो वैरायटीज़ हैं ये इग्नोरेंस में रखने पर थोड़ा लैगी ज़रूर हो गई, लेकिन उतनी ख़राब नहीं हुई जितने कि ये देखिए सारे पत्ते वगैरह जो हैं इनके गिर गए। मैंने इनको बहुत शेडी एरिया में रख दिया था, पानी वगैरह भी बहुत अच्छे से नहीं मिला, कभी ज़्यादा मिल गया तो कभी कम मिला। मतलब ये सारा कुछ जो है वो कंडीशन जो है वो इसके साथ नहीं थी। फ़िलहाल जो है अब मैंने जितनी चीज़ें आपको बताई और अभी मैंने देखिए इन पौधों के साथ कर लिया है तो ये धीरे धीरे करके अच्छे हो जा रहे हैं, घने बन रहे हैं छोटे छोटे पौधे ही। तो आप भी अपने इन पौधों को अभी जो है अगर चाहें तो फिर मरने से बचा सकते हैं। अगर इस तरीके की गलतियां आप, मैंने जो कुछ भी बताई उन गलतियों में से कुछ भी आप अगर आप कर रहे हैं तो। कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो कमेंट सेक्शन में जाके ज़रूर बताइएगा। ऐसी ही किसी नई वीडियो नए अपडेट के साथ मिलते हैं आप लोगों से किसी नई वीडियो के अंदर। तब तक के लिए bye bye and take care.